नमस्कार आप देख रहे हैं पीडी न्यूस तभी जुबा की रास्ता मैं हुआ के साथ निवाज भाई चलिए अब बढ़ते हैं कभरों की ओर मैं हूँ संजेक कुमार हम लोग अभी उपस्तित हैं कठियार जी लेके असन गंज परखंड में वहां हम लोग रुबरू होंगे असन गंज परखंड जद्यू के परखंड लत्यर से उससे कुछ बाचित करेंगे वो नितिश जी के मुद्य पर नितिश जी ने जो सेक्स पर अगर आप गहराई से इस बात को सोचेंगे तो हमारे मानमिय मुखवंत्री जी ने कोई गलत बात नहीं कहीं थोड़ा सा तकलीप तो हम लोगों को भी है कि भासा का चैन सही नहीं हुआ लेकिन आप देखे होंगे कि उन्होंने तुरंत मापी मागने में जब उनको ये कि उनसे थोड़ी बोलने में सदन की मरियादा का थोड़ा ध्यान नहीं रहा जिसके वज़े से उनके मुह से ये बात निकल गया लेकिन गहराई से जब उस बात का आप अध्यान करेंगे तो आपको ये समझ में आए कि उन्होंने कोई गलत बात नहीं थे वो इस बात से बह अब सवाल है कि अब विपक्ची का काम तो है कि वो किसी भी मुद्दे को कैसे उनके खिलाब इस्तेमाल किया जाए एक बात आप जान लीजिए हम लोग आम खाते हैं तो फल खाते हैं गुठली को नहीं रखते हैं ने गुठली को फेक दिया जाता है तो सबसे बड़ी बात है कि वो जो कहना चाहते थे उससे फोकस अटा है कि उस गुठली पर ध्यान लोगों के जनता का दिलाने का कोशिज भी बग्ची पाटियां कर रही है क्योंकि वो नितीशकुमार से घबडाया हुए है उनको मालुम है कि इनकी छवी जितनी बुलंद रही है आज तक कभी न करने का नियती कुछ और था लेकिन यहां आजमी कुछ और समझ रहे हैं वह जमसंख्या नियंतरन के बारे में जो बता रहे है कि महिलाओं को जानकारी होगी तो वह अपने आप में इसको रोकेंगे यह कहना चाह रहे थे लेकिन इसको भीपक्षी दल या भीपक्षी पाट को साक्चर किया तो यह सब कुछ महिलाओं के सिक्षा से जुड़ा हुआ मामला है और महिला के सिक्षित होने से उसका क्या प्रभाव हमारे समाज में पड़ता है उनके कहने का मूलता उद्देश यही था जाती है जन गन्ना गन्ना जो अभी हुई उसमें जो सार निकल के उससे यह समझ में आता है कि जिस घर की महिलाएं पड़ी लिकी हैं उनके हाँ परजनंदर बांकी पड़िवारों के पनिश्पत कम तो वही मैंने थोरी दर पहले कहा कि आप आम खाने से जादा गुठली पर फोकस क्यों बनाया जा रहा यह आप समझ सकते हैं यह तो विपक के लिए महिला के लिए अल्पसंख्यों के लिए उद्योग का मौका देना खेती के लिए हर घर बिजली हर खेत में बिजली पहुचाना या जो लर्कियों को मैट्रिक में स्कॉलर्शीब दिया जाता है फंट फंस डिविजन आने के बाद इंटर में जो दिया जाता है उनक कि भी मुक्वंत्री से उनका तुलना करके आप देख सकते हैं, वो तो हरसा तिरेक में उनके मुह से ये बात कहीं से कोई गलत नहीं है, उन्होंने कोई ऐसी बात गलत नहीं कही है, जिसका गलत वर हाँ, ये मैं मानता हूं कि जिस भासा का चैन हुआ वो थोड़ा अच्छा न नहीं कहनी चाहिए, तो हमारी जौरत जो है, जब उसको वो पूरा कर रहा है, और ये अभी लोकसभा का चुराव, ऐसा बहुत कुछ होगा, उनकी छवी को दोमिल करने का परियास किया जा रहा है, क्योंकि घबराहट तो आरतिये जनता पार्टी की जो केंदर में सरकार है, उनको घबराहट अगर किसी से है, तो तो नितिस कुमार से है, और जनता इस बात को समझ रहे, तो उनके चरित्र को थोड़ा सा उच्छाला जा रहा है, ये राजनितिक विशाई से कुछ पढ़ने वाला है, जनता के लिए क्या मेसे है, मेरा एक ही बात काना है, कि आप ये देखिए कि नितिस कुमार जी ने जो हमारे जीवन अस्तर को बदलने के लिए जो काम किया है, हम लोग जो है उनके अच्छाई के तरफ ध्यान देंगे न, वो उनके वज़ा से जो हमको फायदा हो रहा है, आज ना हमें खेती में कोई दिकत है, बिजली के वज़ा से इतनी सुमिधा हो गई है, सब्तर पिसा, पिसाट पिसा यूनिट पे विजली मिल रहा है, सरकों का जाल फैल चुका है, महिलाओं के लिए हर जगा, आज आप देखिए कि हमारा समाज महिलाओं को जो आरक्षन दिया गया, या आप देख लिजे जो पंचायत चुना होता है, उसम से आम आदमी को क्या फायदा हो, किसी भी चीज महंगाई को लेकर आप देख लिजे, आप कोई भी समान उठा लिजे, जब आप पैसे खर्च करते हैं, तो आपकी बांकी चीजे परभावित होती है, चाहे आपके घर का विवस्ता हो, पढ़ाई, लिखाई, खान, पान, को बदनने के लिए तो कुछ नहीं किया जा रहा है, धर्म का एक आदमबर फेलाया जा रहा है, आप देखे हो, यह कोई भी तिवार होता है, इस धंग से पैसा खर्च किया जाता है, आज ED, CBI, सब को उन्होंने अपना, क्या कहिएगा, वो लगता है कि जैसे उनके BJP सरकार की नौकड़ी कर रही है, भारत सरकार के नहीं हैं लोग, यह BJP पार्टी की संस्ता है, जो उनके जो बिरुद जाते हैं, उनके खिलाब, उनको हत्यार के तरह इस्तेमाल किया जाता है, तो मैं लोगों को यही कहना चाहूंगा, कि भारती जनता पार्टी के जुमले बाजी म में नहीं फसना है, आप जो नितिस कुमार जी ने अच्छा काम क्या है, इसे ही 17 साल कोई मुक्वंत्री नहीं दा सकता है, एक दम, एक दम सही बहुत है, तो कुछ तो वज़ा है, कुछ तो उन्होंने दिया है, और आप देखिए कि आपका जीवन 17 साल, 20 साल पहले क्या था अब ही आपके जीवन में क्या बदलाव आया है, आपके घर की महिलाएं अब घर से निकल के दो पैसे कमाती हैं, जितना देवस्ता दिया जा रहा है, अगर आप उद्वियम करना चाहते हैं, उसके लिए लोन के फैसलिटी है, जो बच्चे पढ़ने चाहते हैं, उनके अपने मन से समर्तन करते हैं, आने वाले चुनाओं में भी लोग नितिश कुमार का साथ बेंगे, ये ततकालिक अभी बनाया जा रहा है विपक्ची लोगों के दोवारा, लेकिन ये बहुत ज्यादा ठीकने वाला नहीं है, आपका परीचे, जदियू परखंड रद्यक्ष राजी वरण्जन विश्वास, हसन गल्ज, जदियू परखंड परद्यक्ष, ट्रिश्टर, अगर अब देख आपने मारी चनल को सब्स्क्राइब नहीं के अफ़र सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेर करें, ध्यानिवाद।